नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी को भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी व हड़बड़ी किस्म के नेचर को भी दर्शाता है। इसके अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब आपके बेसिक नेचर में रहेगा। पेशेंस लेवल थोड़ा कम रहेगा क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाह, चाहत ज़्यादा रहेगी, इसीलिए अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम आप करने लगेंगे। यहाँ देखें तो फिंगर के बीच में आपकी गैप भी मेंटेन हो जाए, जो थोड़े अधिक खर्चीलेपन को दर्शाता है। इस कंडीशन में पैसे आने के पहले जाने का निर्धारण हो जाता है, इसलिए ज़्यादा धन कभी भी अपने पास ना रखें। अपने पैसों को हमेशा इन्वेस्टमेंट में लगाते रहें ताकि उससे पैसा रुके भी, बचे भी और उसका सदुपयोग भी देखने को मिले। जब सारे फिंगर के कंपैरिजन में लिटिल फिंगर इंडिपेंडेंट होती है तो आप जैसे जातक थोड़ा मन की ज़्यादा सुनने वाले होते हैं। सुन सबकी लेंगे लेकिन अंततः करेंगे मन की, थोड़ा इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच होता है, किसी से दबने वाले नहीं होते या किसी के अंडर में कंफर्टेबल वर्क नहीं कर पाते हैं। खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स अथवा मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ देखें तो लिटिल फिंगर के लिए ठीक है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुँच रहा है, तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल, मार्केटिंग स्किल अथवा वर्क मैनेजमेंट अच्छा होता है। जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे। थर्ड और फर्स्ट फिंगर के लिए दोनों तकरीबन सेम है, जो एक रिसर्चिंग नेचर देता है। इस कंडीशन में कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखे रहना आपके नेचर में रहेगा। खाली बैठना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं और जुपिटर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाएगा। कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं और सूर्य आपको रिस्क टेकर बनाएगा। ये जो आपका नेचर है ये थोड़ा आपको जीवन में ट्रबल ज़्यादा दे सकता है, थोड़ा बारीकी से समझिएगा। आपका एक तो फिंगर यहाँ पर शॉर्ट है और ऊपर से आपका जो सैटर्न माउंट है, सैटर्न माउंट हमारा भाग्य का दरवाज़ा होता है, हमारे कर्म होता है, हमारा सेटिस्फेक्शन, हमारा ग्रोथ, सक्सेस और मनी, ये सबको यही डिफाइन करता है। अब यहाँ पर क्या है कि आपकी एक आड़ी रेखा है जिसने सारी रेखाओं को कहीं ना कहीं काटा है इस कंडीशन में। और जब सूर्य रेखा भी वीक हो, सूर्य हमारा इंडिकेट करता है हमारे कॉन्फिडेंस को, हमारे एक प्रकार से पावर अथॉरिटी को, नेम फेम एंड रिस्पेक्ट को, जो समाज में, घर परिवार में, अपनों के बीच जो तवज्जो मिलता है वो भी हमको सूर्य ही देता है। यानी जो भी सक्सेस है मेनली वो सब सूर्य से डिनोट होता है। तो यहाँ पे ही आप देखेंगे तो आपको हल्का सा एक आइलैंड का भी फॉर्मेशन दिखेगा, हल्का सा एक क्रॉस का साइन भी दिख जाएगा। तो जब इस प्रकार के फॉर्मेशन होते हैं, यहाँ पर भी एक क्रॉस है, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि डिसीजन जो लेते हैं उस पर रिग्रेट फील करवा देता है ये, ध्यान रखिएगा। क्यों ऐसा? क्योंकि अपने डिसीजन पर लंबे समय तक अड़िग नहीं रह पाते। शॉर्ट फिंगर शॉर्ट टर्म जो है गोल्स को क्रिएट करता है, जिसके कारण छोटे फायदे के चक्कर में लॉन्ग टर्म जो बेनिफिट्स है उसको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब कर देते हैं। इसलिए कभी भी जल्दबाजी हड़बड़ी में निर्णय ना लेवें, दूरदर्शिता रख करके एनालिसिस करके ही कोई भी काम करें, आपके हर काम में परफेक्शन और ग्रोथ और सेटिस्फेक्शन सक्सेस मिलेगा। अब क्या हो रहा है, कि फिंगर शॉर्ट है तो इमीडिएट एक्शन लेते हैं, डिसीजन लेते हैं, और ऊपर से सैटर्न पर आड़ी रेखा है तो ये मूड स्विंग का प्रॉब्लम देता है। तो कोई भी काम इसमें कंटिन्यू नहीं रह पाता, थोड़ा रुक रुक करके काम बनते हुए फिर देखने को मिलता है। इसीलिए ध्यान रहे, थोड़ा सोच विचार के दूरदर्शी तरह काम करें और मेडिटेशन सबसे पहले स्टार्ट करें, क्योंकि इससे आपका जो इमोशंस और फीलिंग जैसी चीज़ें ये सब कहीं ना कहीं थोड़ा कंट्रोल में आपकी आएगी। तो इसमें आपके वर्क में, खासकर आपके प्रोफेशनल करियर लाइफ में कोई इसका डिमेरिट या असर नहीं आएगा। यहाँ देखें तो फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखा मौजूद है, जो फ्रेंडली नेचर मिलनसार स्वभाव को दर्शाता है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, ये भी आपके बेसिक नेचर में रहेगा। यहाँ पर देखा जाए तो फिंगर के जो नोट्स हैं वो डेवलप्ड क्लियर कट नहीं है, तो थोड़ा ये कंफ्यूजिंग माइंड से दे, देता है, डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं। फेलेंजेस और इंटरनल मार्क्स भी थोड़ा वीक है, तो अपने फिजिकल फिटनेस पे ध्यान देने की आवश्यकता है आपको, क्योंकि जब इंटरनल मार्क्स वीक जाता है तो जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, स्टेमिना, एनर्जी थोड़ी सी वीक होते हुए इस कंडीशन में देखने को मिलती है। यहाँ पर देखेंगे आपके थंब के बारे में तो जो थंब का साइज़ है वो यहाँ पर थोड़ा सा जो है आपका शॉर्ट देखने को मिल रहा है। तो इस कंडीशन में क्या रहता है कि थंब जब शॉर्ट हो और एकदम सशक्त हो तो इस कंडीशन में थोड़ा जिद्दीपन होता है। टू द पॉइंट बात करना, सुनना ज़्यादा पसंद करते हैं। एक बार जो ठाना वो चीज़ करके दिखाना और सेल्फ रिस्पेक्ट भी ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ पर योग का चिन्ह भी है, तो अगर आप मेडिटेशन करते तो पीसफुलनेस, हैप्पीनेस जैसी चीज़ें आपकी लाइफ में बढ़ेगी। और ओवरऑल देखा जाए तो इंट्यूशन भी बढ़ेगा, जिसके कारण पूर्वानुमान लगना, आभास लगना, वैसे योग फिर बनने लगते हैं। पाम का जो आपका साइज़ है वो आपकी लंबाई में अच्छा जा रहा है, जिसके कारण ये lots of dream, desire, ambition को क्रिएट करता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच, अप्रोच यहाँ पर देखने को मिलती है। अब जुपिटर के ऊपर देखेंगे तो जब क्रॉस का साइन इस पर आता है तो लव मैरिज की जो चांसेस हैं या लव मैरिज का जो मन है ये ज़्यादा क्रिएट करता है। अरेंज मैरिज थोड़ा कंफर्टेबल नहीं समझते हैं, लव के ऊपर थोड़ा आपका फोकस ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली जो पार्टनर होते हैं वो बहुत ज़्यादा केयरिंग, लॉयल, अट्रैक्टिव और डेडिकेटेड आपके प्रति देखने को मिलेंगे। इस, इसका सीधा मतलब यह है कि आपका जो मैरिड लाइफ रहेगा वो फ्रूटफुल, बेनिफिशियल, कंफर्टेबल और ग्रोथ में सेटिस्फैक्ट्री रहने वाला है। तो ये साइन बहुत बेस्ट है अपने आप में। जितनी भी सीधी रेखाएं हैं सब आपकी प्रोग्रेस लाइन है। ये एम्बिशियस नेचर को रिप्रेजेंट करती है। तो जीवन के प्रति बड़ी सोच और अप्रोच जो कहा गया वो इसी के द्वारा कहा गया, क्योंकि ये जुनूनियत भरती है आपके अंदर किसी भी चीज़ को पाने का। इसलिए जो चाहेंगे हासिल कर पाएंगे। जुपिटर का सपोर्ट है, एंसेस्टर ब्लेसिंग्स है। मैरिज के बाद में लाइफ में कभी पीछे मुड़ के आपको नहीं देखना होगा। उसका एक और मैं आपको प्रमाण देता हूँ। लाइफ लाइन के पैरेलल आपके सपोर्टिव लाइन चल रहा है। ये इस बात का प्रमाण है कि आपके पार्टनर का बेहतरीन सपोर्ट आपकी लाइफ में रहने वाला है, एवं पार्टनर के आने के बाद लाइफ में और भी दूसरों का सपोर्ट मिलेगा। लेकिन कभी किसी से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस या अटैचमेंट मत रखिएगा। अटैचमेंट इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा किसी पर डिपेंडेंट मत होइएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो सपोर्टिव लाइन है ये भी धीरे धीरे डिस्टेंस में जा रहा है। तो लोग जीवन में आएंगे लेकिन ऑटोमेटिकली थोड़ा सा बिना किसी लड़ाई झगड़े या बिना किसी तकलीफ के थोड़ा सा डिस्टेंस होता जाएगा आपका, लेकिन सपोर्ट समय समय पर सबका मिलते रहेगा, इस बात की फुल गारंटी है।
यहाँ बात करें अब आपके गुरु के ऊपर, तो गुरु से जो रेखा यहाँ निकल रही है ये सिंपैथेटिक नेचर देता है, थोड़ा सा केयरिंग नेचर को बढ़ावा देता है। लेकिन क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक प्रोग्रेस लाइन आ रही है, ये भी शनि की प्रोग्रेस लाइन ही है जो आपको high post authority top level management में जाने के लिए फोर्स करेगी। इसके द्वारा थोड़ा सा क्रॉस हो रहा है, तो इस कंडीशन में धर्म और कर्म दोनों एक साथ नहीं निभा पाते हैं। धार्मिकता और जो कर्म के प्रति यानी प्रोफेशनल लाइफ जो हुआ या जो मैरिड लाइफ है, दोनों एक साथ मैनेज नहीं कर पाएंगे, तो थोड़ा सेपरेट सेपरेट सबको आपको टाइम देना होगा। करियर में जब बहुत ज़्यादा फोकस होंगे तो मैरिड लाइफ या फैमिली लाइफ में थोड़ा सा डिस्प्यूट्स आ सकता है। जब यहाँ पर बहुत ज़्यादा फोकस देंगे तो करियर थोड़ा सा ट्रबल में हो सकता है, इसलिए दोनों को सेपरेट पहले से ही लेकर के चलें ताकि जीवन में कभी दिक्कत ना आए। अब जो शनि का क्षेत्र है उस शनि पर आपका भाग्य है। ये शनि पर जब ऐसे ब्रांचेस निकलते हैं तो सीधा इसका प्रमाण यह है कि आपकी जो इच्छा मनोकामनाएं पूरी होती है, लेकिन एक सिंगल मेहनत से नहीं होती है। एक काम के पीछे एक से ज़्यादा बार मेहनत करना पड़ जाता है। फेट लाइन आपकी बार बार रुक रुक करके चल रही है, लेकिन फेट लाइन है, ये भी इस बात का प्रमाण है कि लक है। लेकिन क्या है कि मूड स्विंग के प्रॉब्लम के कारण आप ही कहीं ना कहीं अपने भाग्य को थोड़ा कमज़ोर कर रहे हैं। काम होते होते जो रुकता है, अटकता है, वो आपकी इमोशंस फीलिंग्स को के कारण होता है, डिसीजंस के कारण होता है। इसलिए जब तक ये काम पूरा ना हो दूसरा काम हाथ में ना लें, कोई ऐसे मेजरली दिक्कत ना आएगा, नहीं आएगा। और आपका जो भाग्योदय है वो उम्र तकरीबन इकतीस के एज से है। मून के एरिया से भी कनेक्शन आ रहा है, सेल्फ मेड लक भी आ रहा है, तो पब्लिक का भी सपोर्ट मिलेगा, खुद के मेहनत से भी ग्रोथ करेंगे, बस फोकस अपना अच्छा रखिएगा। अब इसमें क्या हो रहा है कि इस प्रकार की रेखा धन अच्छा देती है, लेकिन फोकस डिस्टर्ब है। ये कहाँ से दिख रहा है? सूर्य पे। सूर्य माउंट एक तो वीक है तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम होता है। ये जैसे हल्के फुल्के क्रॉसेस के साइन है तो पीता से थोड़ा वैचारिक अनबन मतभेद आता है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो एक आपको ट्रायंगल का साइन मिलेगा, ये जन्म स्थान से दूर ग्रोथ, सक्सेस और प्रॉपर्टी बनने के योग दर्शाता है। लेकिन जो मेन कंसर्न है वो है मल्टीपल्स लाइन। ये मल्टीपल्स लाइन फोकस में कमी देता है, हर काम आधे अधूरे बीच में छूटते हैं या माइंड डाइवर्ट हो जाता हो जाता है काम के बीच में। हर क्षेत्र में हाथ आजमाने की चेष्टा होती है और ये सारे रीजंस के कारण जो सूर्य को अपना प्रभाव देना चाहिए वो नहीं दे पाता, जिसके अंतर्गत जो नेम फेम रिस्पेक्ट या किसी काम के पीछे तवज्जो मिलना चाहिए, क्रेडिट मिलना चाहिए, वो फिर नहीं मिल पाता इस कंडीशन में। तो इसीलिए आपको सैटर्न को सही करना है, then after automatically आपका सूर्य भी सही होगा और करियर वाइज ये फिर ट्रिमेंडस ग्रोथ फिर आपको देगा। मरकरी के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा जब होती है तो ये मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व को दर्शाता है, तो मल्टीपल लैंग्वेजेस का ये नॉलेज भी देता है। इंटेलिजेंसी के अंतर्गत लर्निंग जो कैपेबिलिटी अच्छी होती है तो कोई भी चीज़ जल्दी सीख समझ पाते, तो ये आपको हेल्प करेगा कम्युनिकेशन के द्वारा किसी को भी कन्विंस करने के लिए, या अपने बातों का जो आपका वजन रहेगा वो बढ़ेगा, वैल्यू बढ़ेगा। तो इसीलिए ये फॉर्मेशन बहुत बढ़िया है। हार्ट लाइन में देखेंगे तो आपकी हार्ट लाइन से मल्टीपल्स लाइन नीचे आ रही है और कुछ आइलैंड के फॉर्मेशन भी हैं। अगर बारीकी से आप देखेंगे यहाँ पे तो ये उम्र हो जाएगा आपका अराउंड थर्टी फाइव।
35 के बाद हेल्थ रिगार्डिंग दिक्कत आने के चांसेस हैं, इसलिए इंटरनल मार्स भी वीक होता जा रहा है। फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम जैसी चीज़ें स्ट्रिक्टली अपने लाइफ में ऐड करें ताकि हेल्थ रिगार्डिंग दिक्कत ना आए। उसके पहले भी एक दिक्कत दिख रहा है, उम्र तकरीबन 29 से 32 के बीच में, और यहाँ पर जो आपकी हार्ट लाइन है एकदम सीधे गई है, तो इस कंडीशन में प्योर प्रैक्टिकल नेचर देता है, आशावादी किस्म का नेचर दे देता है, वर्कोहोलिक नेचर देता है, काम को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं और थोड़ा एग्रेसिव नेचर भी है आपका, क्योंकि मंगल से भी ये कनेक्शन ले रहा है, तो आपका एग्रेशन थोड़ा ख़राब रहेगा। एग्रेशन जब आएगा तो फुली कंट्रोल नहीं होगा। एग्रेशन के अंतर्गत इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन जैसी चीज़ें ऑटोमेटिकली आती है और ये मांगलिक भी बनाता है, इसलिए कुंडली मिलान करके मैरिज करना ज़रूरी है। मंगल के अंतर्गत हनुमान जी की आराधना करने से आपको अत्यंत लाभ मिलेगा। पीसफुलनेस, हैप्पीनेस, कूल, काम, ये सारी चीज़ें होने के साथ साथ लाइफ में सही डायरेक्शन मिलेगा अथवा सही समय पर सही निर्णय ले पाएंगे, क्योंकि मंगल का जब ऐसा फॉर्मेशन होता है तो इंस्टेंट एग्रेशन के कारण इंस्टेंट डिसीजन गलत ले लेते हैं अथवा प्लानिंग या डिसीजन के अंदर बहुत जल्दी चेंजेस कर लेते हैं, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आपको बीपी की भी शिकायत आ सकती है, इसलिए मंगल के अंतर्गत हनुमान जी की आराधना करना, मंगलवार का उपवास रखना, इन सारी चीज़ों से आपको लाभ अवश्य देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे तो इमोशनल हैं आप, लेकिन अपने पूरे इमोशन सेंटिमेंट्स कभी किसी के सामने शो नहीं करेंगे। माइंड लाइन के ऊपर देखा जाए तो माइंड लाइन और लाइफ लाइन में जो इंडिपेंडेंसी हो रही है वो अराउंड 27 और 28 के एज से हो रहा है, यानी इसी उम्र से सक्सेस या खुद के दम पर डिसीजन लेते हुए पाए जा रहे हैं। माइंड लाइन स्ट्रेट है, मेंटली स्ट्रांग रहेंगे, मेमोरी शार्प रहता है, कोई भी चीज़ जल्दी सीख समझ पाते हैं, छोटी से छोटी पुराने से पुरानी बातें याद रहती हैं, टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर होना, और ओवरऑल देखा जाए तो ये माइंड लाइन आपको हेल्प करेगा सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी के लिए। इसलिए जितने भी नेगेटिव सिचुएशंस आते हैं, नेगेटिव पीपल लाइफ में आते हैं, उसको ईजिली हैंडल टेकल कर पाने में या ख़राब से ख़राब परिस्थिति माहौल से भी निकल पाने में आप सक्षम रहेंगे, क्योंकि मानसिक रूप से बलवान हैं, जिसके अंतर्गत हार अपने जीवन में कभी भी नहीं मानते हैं। लाइफ लाइन के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर आपकी एक और सेपरेट लाइन निकली है, ये डबल मेंटेलिटी को क्रिएट करती है, तो यही वो कारक है जिसके कारण डिसीजन प्रॉपरली ले नहीं पाते। और अगर बात करें 27 के पहले की लाइफ की तो उसमें मंगल की बहुत ज़्यादा भूमिका रही है, जो कि कहीं ना कहीं minor accidents, health regarding trouble, family life issue, mental stress, worries जैसी चीज़ें और इंडिपेंडेंसी कम मिलने जैसे योगों को भी दर्शा रहा है। तो प्रॉपर जो ग्रोथ है या हेल्थ वाइज भी जो सुधार है वो आपके 31 के एज से प्रॉपरली दिख रहा है, और जो सक्सेस भी है लाइफ में वो भी अराउंड 31 के एज से प्रॉपरली आते हुए दिख रहा है। लाइफ लाइन का formation middle of the palm आया, तो इस कंडीशन में करियर फोकस सेल्फ ओरिएंटेड रहते हैं। तो ध्यान रहे, कहा गया आपको सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब बहुत सारी रेखाएं लाइफ लाइन से नीचे की तरफ ऐसे जाती है तो इस कंडीशन में लाइफ में अचानक से किसी न किसी का सपोर्ट भी मिलने लगता है। तो इसीलिए सभी से अच्छे संबंध बनाएगा, किसी से अपने व्यवहार संबंध बिगाड़िएगा मत। हर व्यक्ति आपके जीवन में आपके कहीं ना कहीं काम जरूर आएगा।
इंटरनल मार्क्स पे काम करिए, बाकी आउटर मार्क्स यहाँ पर डेवलप ठीक है। आउटर मार्क्स पे जब आड़ी रेखा ऐसी होती है तो कोर्ट कचहरी के मामले ये दिलवाता है बहुत। तो आप वैसे भी एडवोकेट लाइन में हैं, आपको सफलता बहुत अच्छा मिलेगा इसमें, इसीलिए आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी रहेंगे करियर वाइज भी। यहाँ देखें शुक्र, तो शुक्र यहाँ पर डेवलप बिल्कुल नॉर्मल है। तो देखा जाए तो ये भोग विलास थोड़ा सा कम देता है व्यक्ति को, और यहाँ पर देखा जाए तो एक प्रकार से खुद को मेंटेन करना, आस पड़ोस का जो वातावरण है साफ़ सुथरा रखना, ये बेसिक नेचर में रहता है। खान पान व घूमने फिरने के भी शौकीन अच्छे इस कंडीशन में देखने को मिलते हैं। सीधी खड़ी रेखा यहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटीज़ देती हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो केतु का फॉर्मेशन भी बिल्कुल नॉर्मल है। यहाँ से रेखा जो निकल रही है ये एक, एक प्रकार से विरासत में मिलने वाले एक प्रकार से धन संपत्ति व लाभ को भी इंडिकेट करता है। व्यापार व कंसल्टेंसी के माध्यम से भी ये लाभ देता है और स्वास्थ्य को सुधारती है ये रेखा। मैनेजमेंट अच्छा करवाती है इसीलिए लाइफ में। पर Money triangle अगेन ओपन है, पैसा आएगा रुकेगा नहीं, इन्वेस्टमेंट करते रहेगा उससे लाभ मिलेगा। आपके चंद्र के ऊपर एक ट्रायंगल देखने को मिलेगा। ये ट्रायंगल इस बात का प्रमाण है कि आपके अंदर कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी है, तो उसको निखारिए, लोगों के सामने लाइए, तो इसके द्वारा नेम फेम मिलेगा, थोड़ा डीप थिंकर ही आपको बनाएगा। माइंड लाइन के ऊपर भी आपके सीधी सीधी जो खड़ी रेखाएं हैं ये भी इस बात का प्रमाण है कि खुद के द्वारा जो डिसीजन लेंगे लाइफ में वो लाभ देगा। जो भी एक्सपीरियंसेस गेन किए हैं उसके भी पर डिसीजन लेंगे आपको लाभ मिलेगा। चंद्र के ऊपर ये जो आड़ी रेखा देख रहे हैं ये आपको थोड़ा सा एक प्रकार से ध्यान भटकाएगा, फोकस में कमी देता है। और देखा जाए तो इस कंडीशन में अगर ट्रैवलिंग आप करते रहेंगे तो आपका जो फोकस है वो भी ठीक रहेगा, मन फिर ज़्यादा नहीं भटकेगा। यहाँ पर आए अभी आपके लेफ्ट पाम के विषय में, तो लेफ्ट पाम में देखेंगे फेट लाइन के बारे में, तो यहाँ पर आपके लाइफ लाइन से ही फेट लाइन निकल रही है, जिसे हम सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। तो खुद के मेहनत पराक्रम से निरंतर जीवन में ग्रोथ सक्सेस रहता है। इंडिपेंडेंट लक लाइन है, रुक रुक करके चल रही लेकिन सैटर्न तक पहुँच पा रहा है, तो इसीलिए जीवन में संतुष्टि भी आपको मिलेगा और सफलता भी मिलेगी। एक यहाँ पर देखेंगे आप कि आपके अलग से रेखा यहाँ पहुँच रही है गुरु की तरफ से, तो इस कंडीशन में बच्चों का सुख अच्छा मिलता है, जो दाम्पत्य जीवन रहता है वो आपका अच्छा रहेगा, इसीलिए आपका मैरिज के बाद भी ग्रोथ ओवरऑल अच्छा है। और माइंड लाइन के एंड में बायफोर्क है, मेमोरी बहुत अच्छी रहेगी, जो डिसीजन खुद के द्वारा लेंगे उससे आपको अंततः लाभ मिलेगा। फोकस पे ध्यान दीजिएगा, बाकी और कोई मेजर इशू आपके पाम में नहीं है। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।